Hello students, कैसे हैं आप सब। तो पिछले वीडियो के अंदर हमने coordination इन प्लांट्स को डिस्कशन किया था। I hope आपने वो वीडियो देखा होगा। अगर नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे लिंक है, वहां से जाकर के आप देख सकते हैं। आज के वीडियो के अंदर हम डिस्कशन करेंगे कि प्लांट्स हार्मोन है वो कौन-कौन से टाइप्स के होते हैं, कौन-कौन से टाइप्स के हार्मोन्स का क्या-क्या वर्क है, क्या फंक्शन है, जो फ्रूट्स हैं वो कैसे पकते हैं, कैसे फ्रूट्स की साइज बढ़ती है, कैसे प्लांट की हाइट बढ़ती है, कैसे फ्लावर्स आते हैं, किस तरह से प्लांट्स फ्रूट्स और फ्लावर्स को बियर कर पाते हैं। ये सारी चीजें आज के वीडियो के अंदर हम डिस्कशन करने वाले हैं। ये एक और इंपॉर्टेंट वीडियो है आपका प्लांट्स के ऊपर, जिसमें आपको बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जामिनेशंस में देखने को मिल सकते हैं प्लांट्स के रिलेटेड। तो आप देखिए, बात करते हैं। सबसे पहले अगर मैं प्लांट्स में हार्मोन्स की बात करूं, जैसे कि आपकी बॉडी के अंदर, ह्यूमन बॉडी में बहुत सारे हार्मोन्स होते हैं, हमने उसको भी डिस्कशन नहीं किया है। अगला वीडियो आपका उसी पे आएगा, एनिमल हार्मोन्स पे, ह्यूमन्स के अंदर कौन-कौन सी ग्लैंड्स होती हैं, एंडोक्राइन और ये सब। तो जिस तरह से हमारे अंदर हार्मोन्स होते हैं, ठीक उसी तरह से प्लांट्स के अंदर भी हार्मोन्स होते हैं। मैंने आपको ये तो बताया था कि सनफ्लावर का ट्रोपिज्म सन की तरफ होता है, फोटोट्रोपिज्म, लेकिन मैंने ये नहीं बताया कि वो आखिर क्यों फेस कर लेता है, प्लांट के अंदर ऐसा क्या होता है कि वो सनफ्लावर उस सन की तरफ फेस करता है। ये जो डिफरेंट टाइप के जो मोमेंट्स हैं, ये किस तरह से प्लांट के अंदर हो पाते हैं, ऐसा प्लांट के अंदर चल क्या रहा है, उसके इनसाइड क्या चल रहा है, inside story of the plant आप कह सकते हैं इसको, कि उस प्लांट के अंदर आखिर क्या चल रहा है। ठीक, अगर मैंने किसी को थप्पड़ मारा तो ऐसे तो नहीं मारूंगा ना भाई, मेरे अंदर कुछ चल रहा है, ऐसा कुछ है कि भाई मुझे लगा कि उसने कुछ ना कुछ मिस्टेक करी होगी, कुछ गड़बड़ करी होगी, तभी तो उसको स्लैप लगेगा, समझ गए ना। तो इसका मतलब कि इनसाइड स्टोरी सभी की होती है। ठीक वैसे प्लांट्स के अंदर भी वो बाहर जैसा कुछ शो करते हैं, वो ग्रोथ शो करते हैं, फ्रूट्स वहां पे आते हैं, फ्लावर्स वहां पे आते हैं, उनके फ्रूट्स से पहले कच्चे होते हैं, उसके बाद पक जाते हैं। ये सारी चीजें ये शो कर रहे हैं, तो उसके अंदर भी तो कुछ ना कुछ चल रहा होगा। तो ये जो ग्रोथ है, ये अलग अलग तरह की चीजें हैं, ये सब कुछ होता है प्लांट्स के अंदर, वो जो हार्मोन्स होते हैं उनकी वजह से। साथ ही कुछ ऐसे हार्मोन्स भी इनके अंदर होते हैं जिनकी वजह से ये एक्सक्रीशन कर पाते हैं। एक्सक्रीशन इन प्लांट्स मतलब लीफ के अंदर अपने वेस्ट मटेरियल को रिलीज कर देते हैं और उसके बाद वो लीफ है वो गिर जाती है। तो ये एक मैकेनिज्म होता है। तो टोटल देखिए फाइव टाइप्स के हार्मोन्स यहाँ पे होते हैं। ये जो हार्मोन्स हैं इनको आप देख पा रहे होंगे। सबसे पहला है आपके पास auxin, दूसरा है आपका गिबरलिन या जिबरलिन भी कह सकते हो, गिबरलिन भी कह सकते हो, दोनों ही प्रोनाउंसिएशन इसके करेक्ट हैं, कोई दिक्कत नहीं। तीसरा है साइटोकाइनिन और फोर्थ जो हार्मोन है वो आप कह सकते हैं abscisic acid A B A B जिसको कहा जा सकता है। और जो फिफ्थ हार्मोन आपके पास है जिसको आप बोल सकते हैं एथाइलिन सी टू एच फोर जिसका फॉर्मूला होता है। देखिए यहाँ पे पहला मैंने क्या बताया auxin, दूसरा देखिए जिबरलिन, तीसरा है साइटोकाइनिन, फोर्थ है एब्सिसिक एसिड ए बी और फिफ्थ है एथाइलिन सी टू एच सिक्स। ये टोटल आपके पांच हार्मोन्स हैं।
हर हार्मोन का अपना काम करने का एक अलग मेथड होता है। सारे हार्मोन एक पर्टिकुलर जगह पे प्रेजेंट नहीं होते कि एक ही जगह पे सारे के सारे हार्मोन्स हैं, क्योंकि सभी काम अलग-अलग कर रहे हैं तो उनकी प्रेजेंट साइट भी अलग-अलग होगी, उनका फंक्शन भी अलग-अलग ही होगा। लेकिन सभी जितने भी ये हार्मोन्स हैं वो जहां से रिलीज होते हैं, जहां जिस साइट पे उनका काम है वहां पे वो जा सकते हैं। मान लो कोई हार्मोन है, वो बेसिकली बना तो है कहाँ पे, लीफ के अंदर, लेकिन उसका यूज है रूट के पास, तो वो बहते हुए रूट के पास चला ही जाएगा, वो रूट के पास मूवमेंट कर सकता है। तो ये जिस साइट पे ये बनते हैं, साइट ऑफ सिंथेसिस, वहां से टारगेट साइट यानी जिस साइट पे इनका काम है वहां तक ये मूवमेंट कर सकते हैं, मूवमेंट शो कर सकते हैं। और सबसे पहला जो हार्मोन डिस्कशन किया गया था, जो सबसे पहला हार्मोन डिस्कवर किया गया था, वो कौन सा था पता है? auxin. ये जो आपका auxin है ये फर्स्ट हार्मोन था जिसको डिस्कवर किया गया था। यहाँ भी इस ये फर्स्ट नंबर पे हमने लिखा हुआ है। तो सबसे पहला ये हार्मोन है जिसको डिस्कवर किया गया था। और ये जो दूसरा है ना, ये जिबरलिन, इसकी तो अलग और भी एक अच्छी स्टोरी है। ये एक फंगस से डिस्कवर किया गया था, इसकी बात भी मैं आगे करूंगा। तो ये जो सारे हार्मोन्स हैं इनको मैं दो टाइप्स के अंदर डिवाइड कर देता हूं, जैसे आपको पढ़ने में थोड़ी आसानी हो जाएगी। देखिए ये जो तीन हार्मोन है इनको तो मैं रख देता हूं ऐसे हार्मोन्स जो कि प्लांट के ग्रोथ में हेल्प करते हैं, जिनको आप कह सकते हैं कि ये प्लांट के प्रमोटर्स हैं। भाई जो आपको प्रमोट करे वो आपका क्या हो जाएगा, प्रमोटर। ये बाकी जो बचे हुए दो हार्मोन हैं इनको मैं रख देता हूं डिमोटर में, जो यानी प्लांट्स की ग्रोथ को रोकते हो, यानी जो प्लांट्स की ग्रोथ को रोकते हो। सही सुना आपने, ये प्लांट्स की ग्रोथ को क्या करते हैं, रोकते हैं। तो तीन हार्मोन तो ऐसे हो गए, auxin, पहला auxin, दूसरा गिबरलिन और तीसरा साइटोकाइनिन। तीन हार्मोन तो ऐसे हो गए जिनको ग्रोथ प्रमोटर आप कह सकते हैं, क्योंकि ये ग्रोथ को प्रमोट करते हैं। और दो हार्मोन यहाँ पे abscisic acid, A B A, abscisic acid, short में इसको ए बी ए भी लिखा है, एग्जाम में मिल सकता है तो कंफ्यूज मत होना। उसके बाद देखिए ethylene C two H six, ये दो आपके ऐसे हार्मोन हैं जो कि आप ग्रोथ इनहिबिटर जिनको कह सकते हैं। इनहिबिट मतलब ग्रोथ को रोकने वाले, प्लांट की ग्रोथ को रोकते हैं। दो टाइप से डिवाइड कर दिया, आप समझने में बहुत आसान हो जाएगा। तो पहले यहां पे मैं हार्मोन की बात कर लेता हूं, auxin हार्मोन कहां पे पाया जाता है, प्रेजेंट साइट क्या होगी? ये प्लांट की टिप के अंदर पाया जाता है। प्लांट की टिप के अंदर, जो टिप देखिए, मान लेते हैं ये मेरा मार्कर है, मान लेते हैं क्या है ही हमारा मार्कर, इसकी जो टिप है ये क्या है, ये वाला हिस्सा, इस टिप के अंदर auxin पाया जाता है। समझ गए, ये प्लांट है ना, ये इसकी टिप के अंदर यहां पे आपका auxin मिलेगा, ये auxin आपका इस जगह पे मिलेगा टिप के अंदर। और प्लांट्स की जो हाइट बढ़ती है ना, हाइट बढ़ती ही जाती है, बढ़ती जाती है। जो फ्लावर्स हैं, जो फ्लावर्स यहाँ पे लगे होंगे, देखिए ये फ्लावर है, यहाँ पे इस प्लांट की टिप है, ये सारे जो यानी ऊपर की तरफ जो सब कुछ होगा वो auxin की वजह से होगा। तो एक तो आपको पता ही है कि प्लांट की जो हाइट है वो कैसे बढ़ेगी भैया, उसकी टिप के अंदर कौन सा हार्मोन है आपका, ये auxin हार्मोन है। तो कोई पूछेगा, क्वेश्चंस इसी तरह से आपके एग्जाम में आते हैं कि प्लांट की हाइट है वो बढ़ाने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, तो आप बताएंगे auxin हार्मोन रिस्पॉन्सिबल है। कोई पूछेगा auxin हार्मोन कहाँ प्रेजेंट होता है, तो आप बताएंगे इसकी प्रेजेंट साइड होती है tip of the plant, plant की टिप के अंदर, ठीक है, इसके एक्सियल पार्ट के अंदर, जो प्लांट का बेसिकली एक्सियल पार्ट है ना, जहां से इसकी टिप निकलती है उस पार्ट के अंदर ये प्रेजेंट होता है। और ये जो auxin हार्मोन होता है ना, ये लाइट सेंसिटिव होता है। इस इमेज के अंदर आप एक प्लांट को देख पा रहे होंगे जो कि सन की तरफ झुका हुआ है। पिछले वीडियो में मैंने आपको सनफ्लावर के बारे में बताया था जो कि प्लांट की तरफ झुक जा, यानी जो सन की तरफ झुक जाता है। तो वहां पे इसकी जो प्लांट की जो टिप है, ये जो ऊपर वाला हिस्सा है देखिए, ठीक है, तो ये जो ऊपर वाला हिस्सा है इसके अंदर auxin है और ये लाइट सेंसिटिव होता है, लाइट को सेंस कर लेता है, ठीक है, और उसकी तरफ झुक जाता है और वहां पे रैपिड ग्रोथ करता है। यानी अगर प्लांट को लाइट प्रॉपर मिलती रहे तो प्लांट बहुत जल्दी ग्रोथ करेगा, उसकी हाइट बहुत जल्दी बढ़ेगी, क्योंकि auxin क्या होता है, लाइट सेंसिटिव होता है। ये जो हार्मोन होता है ना auxin, ये लाइट सेंसिटिव होता है, ठीक है। अच्छा, दूसरा यहाँ पे ये जो auxin है, जैसे ही कोई प्लांट का एक हिस्सा मान लो लाइट में है, दूसरा हिस्सा शेड में है, छाया में है, अंधेरे में है, तो ये जो auxin है वो क्या करता है कि लाइट वाले हिस्से से अंधेरे वाले हिस्से में, यानी लाइट वाले हिस्से से शेड वाले हिस्से में, छाया वाले हिस्से में मूवमेंट करके चला आता है, ठीक। तो लाइट वाले हिस्से से कहा जाता है शेड वाले हिस्से के अंदर आ जाता है, ताकि उस साइड की भी ग्रोथ हो सके। ऐसा नहीं हो कि प्लांट जो लाइट वाले हिस्से में है वो तो ग्रोथ करता रहे और दूसरा हिस्सा जो लाइट में नहीं है वो ग्रोथ हो ही ना उसकी, ऐसा नहीं हो। तो पूरा प्लांट साथ साथ ग्रोथ करे। पर यह जरूर होता है कि जिस साइड में सन होता है, जिस साइड से प्लांट को लाइट मिलती है, प्लांट उस साइड में थोड़ा बेंड जरूर हो जाता है, क्योंकि उस हिस्से की ग्रोथ थोड़ी ज्यादा हो जाती है। यानी प्लांट की ग्रोथ उस तरफ ज्यादा होती है जिस तरफ लाइट होती है, और ये auxin की वजह से होता है, क्योंकि auxin लाइट सेंसिटिव होता है, जो मैंने अभी आपको बता दिया है। फंक्शंस इसके राइट डाउन करना चाहें तो राइट डाउन कर सकते हैं। तो सेल डिवीजन को प्रमोट करता है, इलोंगेशन को बढ़ाता है, यानी प्लांट को लंबा करता है, प्लांट की हाइट बढ़ाता है बेसिकली आप कह सकते हैं, ठीक है। साथ ही ये क्या करता है कि पार्थेनोकार्पी के अंदर बहुत हेल्प करता है। पार्थेनोकार्पी क्या होती है, एक बेसिकली टेक्निक जिसको आप कह सकते हैं, जिसमें बिना सीड वाले जो फ्रूट्स हैं, आपने बनाना को देखा होगा, बनाना के अंदर कोई भी सीड प्रेजेंट नहीं होता। तो ऐसे जितने भी फ्रूट्स होते हैं जिनमें सीड प्रेजेंट नहीं होते, उनकी ग्रोथ के लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है auxin. और साथ ही ये हेल्प करता है रूट के इनिशिएशन में फ्रॉम the cutting. Cutting क्या होती है, कई बार हम क्या करते हैं, एक जो ब्रांच है उसको काट करके और दूसरी जगह लगा देते हैं, जिसको कैलस भी कहा जाता है। तो जो कटिंग होती है, जो कैलस होती है, उनसे रूट्स का निकलना आसान काम नहीं होता। एक ब्रांच को काट के आपने दूसरी जगह लगाया है, ठीक है, तो उसके अंदर से रूट्स का निकलना, उसमें भी auxin है वो बहुत हेल्प करता है, ठीक है। तो रूट्स की टिप के पास, सूट की टिप के पास, ये हर जगह पे टिप पे प्रेजेंट मिलेगा, ठीक है। सूट मतलब ये ऊपर वाला हिस्सा जहां से ये जो प्लांट ग्रोथ कर रहा है, जिसकी हाइट बढ़ रही है, रूट आपको पता ही है, तो इनकी जो टिप है वो कहाँ पे है, ये इनके टिप्स हैं, ठीक। तो रूट और शूट की टिप के पास इसकी प्रेजेंट साइट है, हमेशा टिप पे मिलेगा और हाइट को बढ़ाएगा। पार्थेनोकार्पी के अंदर हेल्प करेगा। कोई प्लांट की बेसिकली जो ब्रांच है उसको काटा है हमने, जो कटिंग है उससे रूट्स को जर्मिनेट होने में हेल्प करेगा। ये इसके फंक्शंस हैं। दूसरा हार्मोन यहाँ पे आता है, देखिए आपके पास गिबरलिन। ये भी आपका ग्रोथ, मैंने पहले ही बता दिया आपका ग्रोथ प्रमोटर। ये तीनों हार्मोन ग्रोथ प्रमोटर हैं। पहला हार्मोन आपने देखा auxin ने ग्रोथ में बहुत हेल्प करी। दूसरा हार्मोन गिबरलिन, ये भी ग्रोथ में हेल्प करता है, पर किसकी हेल्प करता है ग्रोथ में? ये तो टिप में प्रेजेंट था auxin, तो अब ये जो हार्मोन है ये स्टेम के अंदर प्रेजेंट हो गया। ये स्टेम देख रहे हैं, देखिए ये जो स्टेम है ना, इस स्टेम के अंदर प्रेजेंट होता है क्या, गिबरलिन। तो बेसिकली जो रैपिड ग्रोथ होती है, स्टेम की जो ग्रोथ होती है, ठीक है, इसकी विड्थ को भी बढ़ाएगा और इसकी स्टेम की लंबाई को भी बढ़ाएगा। ये बीच में प्रेजेंट है प्लांट के, टिप में तो कौन है, auxin है, ये बीच में प्रेजेंट है स्टेम के अंदर। तो यहां पे स्टेम को लंबा करने का काम, स्टेम की ग्रोथ को बढ़ाने का काम गिबरलिन करेगा, ठीक है। कुछ बच्चे इसको जिबरलिन बोलते हैं, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, प्रोनाउंसिएशन है, अपना अपना होता है। और स्टार्टिंग में मैंने आपको बोला था कि एक इंटरेस्टिंग फैक्ट इसके पीछे जुड़ा हुआ है कि ये जो आपके पास गिबरलिन है, इसको एक फंगस से, इसको एक फंगस से फाइंड किया गया था। और वो फंगस कौन सी थी, गिबरला फंगस, ये नाम था उसका। कब किया गया था, वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है, पर 1938 के अंदर इसको डिस्कवर किया गया था। ये जो हार्मोन है सबसे पहले गिबरला फंगस से पता चला था। वैसे गिबरला फंगस भी आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, आप चाहें तो याद रख सकते हैं। तो गिबरला फंगस से सबसे पहले इस हार्मोन को डिस्कवर किया गया था 1938 के अंदर। अभी अभी हमने देखा कि ये भी क्या है, एक ग्रोथ प्रमोटर है, स्टेम के अंदर प्रेजेंट होता है, स्टेम की ग्रोथ को बढ़ाता है। ये आपके पास स्टेम है, देखिए यहाँ पे ये प्रेजेंट है, ठीक है। साथ ही यहाँ पे सीड जर्मिनेशन के अंदर भी ये हेल्प करता है। जो सीड्स है ना, वो सीड जो जर्मिनेट होते हैं उनके अंदर भी ये हेल्प करता है। आप देखते होंगे सीड्स वगैरह को भिगो के आपने रखा होगा ना, सीड्स का जर्मिनेशन हो जाता है, उसके अंदर भी ये हेल्प करता है। आप जो जितने भी बेसिकली स्प्रोटेड सीड होते हैं, आप बोलते हैं ना अंकुरित अनाज सुबह खाना चाहिए, दाल को भिगो के खाना चाहिए, चने को भिगो के खाना चाहिए, या चने की दाल को भिगो के खाएं, ठीक है। तो ये जो जिन दालों को, दलहन को आप भिगोते हैं और वो स्प्रोटेड हो जाते हैं, यानी अंकुरित हो जाते हैं, यानी जर्मिनेट होते हैं थोड़े थोड़े, उनके जर्मिनेशन के अंदर भी ये हेल्प करता है आपका गिबरलिन हार्मोन। तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, इसे आप समझ सकते हैं, ठीक। इसके फंक्शंस भी आप चाहें तो राइट डाउन कर सकते हैं, साइड में आपको सारे फंक्शंस इसके मिल गए होंगे। थर्ड जो हार्मोन आता है वो भी ग्रोथ प्रमोटर है। इसके बारे में कोई पूछेगा प्रेजेंट साइट, तो आप बताएंगे कि ये बेसिकली प्लांट के मिड में स्टेम के अंदर प्रेजेंट होता है, ग्रोथ को प्रमोट करता है, ठीक है, और ग्रोथ को प्रमोट करेगा और साथ ही बेसिकली आप कह सकते हैं कि सीड जर्मिनेशन में भी हेल्प करता है ये सब। तीसरा हार्मोन है साइटोकाइनिन।
साइटोकाइनिन जो हार्मोन है इसके लिए आप कह सकते हैं ये आपका सेल डिवीजन प्रमोटर है। एक बात बताइए, जो भी एक प्लांट है, जो भी एक एनिमल है, वो किससे मिलके बना है? The basic unit of life क्या है? सेल। क्या सेल के बिना कोई एनिमल, कोई प्लांट की बॉडी बन पाना पॉसिबल है? नहीं है। तो प्लांट की बॉडी सेल से बनी है और ये सेल डिवीजन को प्रमोट कर रहा है। नंबर ऑफ सेल्स कैसे बढ़ते हैं? एक सेल दो में डिवाइड होती है, दो सेल चार में डिवाइड होती है, चार सेल आठ में डिवाइड हो जाती है, आठ सेल सोलह में डिवाइड हो जाती है। ये सेल प्रमोट धीरे धीरे चलता है ना। ये जो हार्मोन है साइटोकाइनिन, ये सेल डिवीजन को ही प्रमोट करता है। मतलब सोचिए ग्रोथ में कितना हेल्प करता होगा ये। यानी जो स्टेम है ना, पतला सा स्टेम है, स्टेम की हाइट तो किसने बढ़ा दी? गिबरलिन ने बढ़ा दी, ठीक है। स्टेम की जो हाइट है, स्टेम को लंबा तो किसने कर दिया? गिबरलिन ने, पर स्टेम वाइड नहीं हो पाया, स्टेम की चौड़ाई नहीं बढ़ पाई, ठीक है। तो आप कह सकते हैं कि वो जो स्टेम है उसकी चौड़ाई बढ़ाने के अंदर, उसकी जो विड्थ है वो बढ़ाने के अंदर हेल्प अब कौन करने वाला है? साइटोकाइनिन करेगा। एक छोटा सा फ्रूट है, छोटा सा फ्रूट है, वो जो फ्रूट है वो धीरे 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 क्या हो जाता है, बहुत बड़ा हो जाता है। आपने देखा होगा बहुत सारे जो वेजिटेबल्स के प्लांट होते हैं, बहुत सारी सब्जियां उन पे लगती हैं, बहुत सारे जो फ्रूट्स के प्लांट होते हैं उन पे फ्रूट्स लगते हैं। उन फ्रूट्स को, उन वेजिटेबल्स की साइज को इंसिडेंटली अचानक से बढ़ाने के लिए, पहले वाले दिन देखा पपाया, पपीता है वो बहुत छोटा सा था, दूसरे दिन पपाया की साइज बहुत बड़ी हो गई अचानक से। ये जितने भी जो बिजनेस वाले लोग होते हैं ना, जो वेजिटेबल्स का बिजनेस करते हैं, फ्रूट्स का बिजनेस करते हैं, ये क्या करते हैं, यानी जिनके बागान होते हैं बड़े-बड़े, वो क्या करते हैं, इंजेक्शन लगा देते हैं। किसका? साइटोकाइनिन का, जो कि क्या करेगा, सेल डिवीजन को प्रमोट करेगा। तो फ्रूट की साइज इंसिडेंटली बढ़ेगी। तरबूज है मान लो, तरबूज छोटा सा है आज, इतनी जल्दी रो-, रोजाना इतनी डेली तरबूज नहीं बढ़ सकता है, लेकिन अगर उसको ये इंजेक्शन लगा दिया ना, गिबरलिन का इंजेक्शन लगा दिया, साइटोकाइनिन का इंजेक्शन लगा दिया, तो उनकी ग्रोथ बहुत जल्दी बढ़ जाती है, ठीक। तो उनकी ग्रोथ बढ़ेगी तो जल्दी से वो पक जाएंगे, और जल्दी से पक जाएंगे तो उसके बाद, अ, ल-, ले जा करके मार्केट में जल्दी से बेच आएंगे। तो बेसिकली इसके अंदर ये हेल्प करता है साइटोकाइनिन, ठीक है। इसके फंक्शंस को भी हम राइट डाउन कर सकते हैं। प्लांट्स की थिकनेस को बढ़ाने के अंदर, जिसको सेकेंडरी ग्रोथ भी आप कह सकते हैं, तो प्लांट्स की थिकनेस को बढ़ाने के अंदर भी इसका बहुत बड़ा रोल है। प्लांट्स की चौड़ाई है उसको बढ़ा देता है। साथ ही, अ, फीमेल फ्लावर्स के प्रोडक्शन को भी प्रमोट करता है। फीमेल फ्लावर्स, ये मेरे को बताने की जरूरत नहीं होनी चाहिए फीमेल फ्लावर किसको कहते हैं, आपको पता है। फ्लावर्स के अंदर किसी में स्टामिन होता है, किसी में पिस्टिल होता है। जिसमें पिस्टिल होता है, पि-, पिस्टिल जो होता है वो फीमेल पार्ट होता है फ्लावर का, जिसमें पिस्टिल होता है वो फीमेल फ्लावर्स आप कह सकते हैं। तो उनकी ग्रोथ को प्रमोट करता है, यानी बहुत ज्यादा फीमेल फ्लावर्स हो, ऐसा ये, अ, करता है बेसिकली साइटोकाइनिन, ओके। और फ्रूट्स और जो सीड्स हैं उनकी हाइट में बढ़ने में भी ये बहुत जल्दी हेल्प करता है, उनके मैच्योर होने के अंदर ये बहुत हेल्प करता है। तो भाई यहाँ पे साइटोकाइनिन है वो प्रेजेंट कहाँ पे होता है? ऐसी जगह पे, ऐसी साइट पे प्रेजेंट होता है। इसकी प्रेजेंट साइट वो हो जाएगी जहां पे बहुत ज्यादा सेल डिवीजन प्रमोशन की जरूरत है, यानी बहुत ज्यादा सेल डिवीजन जहां पे होता है, थिकनेस को बढ़ाएगा, फ्रूट्स वगैरह जो होते हैं, फ्लावर्स वगैरह होते हैं, जो सीड होता है, जो जिनको जल्दी मैच्योर होने की जरूरत होती है, वहां पे साइटोकाइनिन आपको देखने को मिलेगा। और ये इसके ये सारे फंक्शन होते हैं।
अब ये तीनों जो हार्मोन थे कैसे थे आप देख सकते हैं यहाँ पे, जिनको मैंने आपको बताया था कि जो कि ग्रोथ प्रमोटर थे, ऑक्सिन, गिबरलिन और साइटोकाइनिन, तीनों ग्रोथ प्रमोटर थे। अभी जो दोनों बच गए ना, ये आपके कैसे हैं, ये आपके ग्रोथ इनहिबिटर हैं, मतलब जो ग्रोथ को डाउन करने का काम करते हैं। एक तो यहाँ पे देखिए पहला आता है एब्सिसिक एसिड, ए बी ए। इसका काम देखिए, ए बी ए इसकी शॉर्ट फॉर्म है, फुल फॉर्म है एब्सिसिक एसिड। जो ए बी ए है इसका काम क्या है, ये किसी प्लांट की पर्टिकुलर पार्ट की ग्रोथ को रोक देता है। ये प्लांट के किसी पर्टिकुलर पार्ट की ग्रोथ को रोक देता है। क्यों रोक देता है सर? आपको पता है आप कुछ भी सामान खाते हैं तो वेस्ट मटेरियल होता है, उस वेस्ट मटेरियल को कहीं ना कहीं एक्सरेट करते हैं। अब प्लांट्स के पास वैसा एक्सरेटरी सिस्टम तो है नहीं, तो प्लांट्स क्या करते हैं, अपने वेस्ट मटेरियल को प्लांट के ही किसी पार्ट में एक्सरेट करते हैं, ठीक। तो जैसे कि बहुत सारी लीफ हैं, आप देखते हैं बहुत सारी पत्तियां हैं, वो फॉल ऑफ हो जाती हैं, गिर जाती हैं। क्यों गिरती हैं? क्योंकि ये क्या करता है, A B A abscisic acid plant की उन लीव्स की ग्रोथ को रोक देता है, एक जगह पे रोक देता है। मैंने बताया ना, ग्रोथ को या ये इनहिबिट करता है, रोकता है, ठीक, ताकि जो प्लांट है वो अपने वेस्ट मटेरियल को उन लीफ के अंदर एक्सरेट कर सके, रिलीज कर सके, ठीक। और जब ये रिलीज कर देंगे तो वेस्ट को कोई अपने साथ लेके तो घूमेगा नहीं, तो उन लीफ को क्या करते हैं, गिरा देते हैं जो प्लांट्स होते हैं, ठीक। तो प्लांट्स के किसी एक पर्टिकुलर पोर्शन की ग्रोथ को ये रोकता है, ठीक है, ताकि वो गिर जाएं, फॉल ऑफ हो जाएं इन प्लांट्स को एक्सट्रैक्ट करने के लिए। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये प्लांट की ग्रोथ को रोक रहा है, इसी वजह से इसको एंटीऑक्सिन, इसको एंटीऑक्सिन, एंटी जिबरलिन भी कहा जाता है। ऑक्सिन क्योंकि ग्रोथ को करता है, जिबरलिन भी ग्रोथ को करता है, तो इसलिए इसको एंटीऑक्सिन, एंटी जिबरलिन भी इसको कहा जाता है। बेसिकली देखा जाए तो ये प्लांट की हेल्प ही कर रहा है भाई वेस्ट मटेरियल को एक्सट्रैक्ट करने में। एक और जगह हेल्प करता है, कहाँ? इसको स्ट्रेस हार्मोन भी कहा जाता है। क्यों कहते हैं? क्योंकि प्लांट कई बार स्ट्रेस में आ जाता है, पाँच सात दिन प्लांट को पानी नहीं मिला। भाई आप तो ह्यूमन्स हैं, आपको पानी नहीं मिलेगा तो आप जाएंगे जाकर के फ्रिज से निकालेंगे, पी लेंगे आराम से, लेकिन प्लांट्स के पास ऐसा सिस्टम थोड़ी है। तो प्लांट्स को काफी टाइम तक कुछ पानी वगैरह मिलता नहीं है, तो ये क्या कर देता है, प्लांट्स के स्टोमेटा को बंद कर देता है। अब देखा प्लांट आ गया स्ट्रेस में आ गया प्लांट, भाई प्लांट टेंशन में आ गया, बिल्कुल स्ट्रेस में है, क्योंकि पानी नहीं मिला, पांच दिन हो गए पानी नहीं मिला, क्या पता छठे दिन मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो क्या हो, तो ये क्या कर देता है, प्लांट्स के जो सारे लीफ के ऊपर जितने भी स्टोमेटल पोर्स होते हैं ना, जो छिद्र होते हैं, आपको पता है लीफ पे गैसेज के एक्सचेंज के लिए, ट्रांसपिरेशन के लिए छोटे छोटे पोर्स होते हैं जिनको बोलते हैं स्टोमेटा, उनको ये ब्लॉक कर देता है, एकदम सिकुड़ा देता है, उनको बंद कर देता है कि भैया यहां से पानी बाहर नहीं निकलने देंगे, ठीक, क्योंकि प्लांट को पानी नहीं मिल रहा, तो उस सिचुएशन में भी प्लांट किसने हेल्प करी, इसलिए इसको स्ट्रेस हार्मोन भी कहा जाता है, ठीक। तो इसके फंक्शन क्या है, प्लांट की बेसिकली ग्रोथ को, कुछ हिस्से की ग्रोथ को रोक देता है जिससे वो उसके अंदर प्लांट एक्सट्रैक्ट कर ले। स्ट्रेस हार्मोन भी इसको कहते हैं। तो प्लांट्स की बेसिकली ये हेल्प ही कर रहा है। पूरा नेम क्या है, एब्सिसिक एसिड है, ठीक है, ए बी आप कह सकते हैं।
अगला यहाँ पे देखिए इथाइलिन C two H six, ये गैस होती है इथाइलिन। ये क्या करती है, आपने देखा होगा बहुत सारे जो फ्रूट सेलर होते हैं, जो बनाना यानी केले बेचने का काम जो करते हैं, वो क्या करते हैं, या पपीते बेचने का जो काम करते हैं, बहुत सारे लोग जो पपाया बेचते हैं, केले बेचते हैं, इन सब ये करते क्या है कि आपने देखा होगा बड़ी बड़ी बर्फ की सिल्ली होती है, उन बर्फ की सिल्ली के अंदर केलों को स्टोर करके रखा जाता है, ठीक। तो वहां पे उनके ऊपर पहले इस हार्मोन को सिक्रेट कर दिया जाता है, एथाइलिन को, ठीक है। और एथाइलिन को सिक्रेट करने की वजह से इस एथाइलिन को वहां पे स्प्रेड कर देते हैं, ठीक है, इस एथाइलिन को स्प्रे कर देते हैं, फैला देते हैं उन फ्रूट्स के ऊपर, जिससे वो क्या हो जाते हैं, पक जाते हैं, ठीक। तो फ्रूट्स को पकाने के अंदर इस एथाइलिन का यूज है वो किया जाता है। तो ये सारे आपके पास टोटल पांच प्लांट हार्मोन थे, auxin, gibberellin, cytokinin, abscisic acid और एथाइलिन, ये पांच। मैंने तीन बताए आपको ग्रोथ प्रमोटर, जो कि ऊपर वाले तीनों हैं आपके ऑक्सिन, गिबरलिन और साइटोकाइनिन। दो मैंने आपको बताए ग्रोथ इनहिबिटर, जो मैंने आपको बताया देखिए एब्सिसिक एसिड और एथाइलिन दोनों। आई होप आपको ये सारे हार्मोन्स वो समझ आ गए होंगे। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम ह्यूमंस के अंदर जो ग्लैंड्स हैं, हार्मोन्स हैं, उनको डिस्कशन करेंगे। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो आप इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक पूरा देख लिया है और सब कुछ आपको समझ आया है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और अगर आपका कोई क्वेश्चन है आप नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करिए ताकि नोटिफिकेशन जितने भी आए आगे आपको मिल जाए। सारे चैप्टर्स के वीडियो रेगुलर आने वाले हैं, जिनके नहीं आए उनके आ जाएंगे। बहुत सारे चैप्टर्स को हम कवर कर चुके हैं ऑलरेडी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.